हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर दिशा Prajapati और आपका स्वागत है मेरे YouTube channel D k dental world में, जहां पर हम बात करते हैं दांतों के प्रॉब्लम्स और उसके सोल्यूशन के बारे में। तो आज का अपना टॉपिक है टीथ में फिलिंग करना या टीथ रेस्टोरेशंस। जी हाँ, जिसे सामान्य भाषा में दांत में सीमेंट भरना भी बोला जाता है। तो दांत में टीथ में फिलिंग कब कर सकते हैं, कौन से सिचुएशन में टीथ में फिलिंग होती है, फिलिंग के टाइप्स क्या है और कौन से मटेरियल यूज़ होते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं ये वीडियो में देने वाली हूँ, तो एंड तक बने रहिए। स्टार्ट करते हैं कि टीथ में फिलिंग कब कर सकते हैं। अगर आपने मेरा फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है टूथ स्ट्रक्चर के बारे में तो पहला वो देख लीजिए, क्योंकि तभी आपको मैं समझा पाऊंगी कि टूथ में फिलिंग कब कर सकते हैं। तो जब हमारे दांतों की सड़न, दांतों का फर्स्ट लेयर इनेमल या उसका दूसरा लेयर डेंटिन तक रहता है, उसी केस में हम दांतों में फिलिंग कर सकते हैं। जिसके सिम्टम्स रहते हैं कि कभी-कभी पेशेंट बोलते हैं कि दांत में खड्डा हो गया है, मुझे दुख नहीं रहा है, या कभी-कभी प्रिकॉशनरी पेशेंट आते हैं कि मैम दांत में कुछ काला-काला दिख रहा है, अ, क्या कर सकते। यही सब केसेस में हम दांत में फिलिंग कर सकते हैं। अगर आपको पेन है तो वो दांत फिलिंग नहीं कर सकते, क्योंकि रूटीन प्रैक्टिस में बहुत सारे पेशेंट बोलते हैं कि मैम, अ, मेरा दांत दुख रहा है, अभी दांत में, अ, सीमेंट भर दीजिए। वो केस में सीमेंट फिलिंग नहीं होती है। सो ये पहला क्लियर कर दीजिए कि कौन से केस में टूथ फिलिंग होती है और नहीं होती है। तो ये बात हो गई कि अगर हमारी सड़न पेनलेस है, आपको सड़न दिखी है तब आप आए हैं मेरे पास, या, अ, आपका, अ, टूथ में फूड लॉजमेंट हो रहा है इसलिए आप आए हैं, वही सारे केसेस में हम दांत में फिलिंग कर सकते हैं। फिलिंग्स के टोटल दो टाइप है मेन, एक है टेम्पररी फिलिंग और दूसरा है परमानेंट फिलिंग। टेम्पररी फिलिंग कब की जाती है? तो जब आपका, अ, सड़न है वो डेंटिन से भी थोड़ा आगे जाने के बाद पल्प के बिल्कुल नज़दीक है, जो आपका डेंटिस्ट ही रूल आउट कर सकता है, तभी हम डिसाइड करते हैं कि ये पेशेंट को एक बार हम सारा सड़न निकालने के बाद टेम्पररी फिलिंग देते हैं फॉर सेवन डेज। अगर विद इन सेवन डेज आपको कभी भी वो टीथ में पेन नहीं होता है तो वो टेम्पररी फिलिंग रिप्लेस हो जाता है आपका परमानेंट फिलिंग से। वो केस में ही एक है जब हम टेम्पररी फिलिंग कुछ टाइम के लिए पेशेंट को देते हैं। और दूसरा है कि अगर आप रूट कैनाल ट्रीटमेंट करवा रहे हैं आपके डेंटिस्ट के पास, तो बिटवीन, अ, जो दो सिटिंग्स रहते हैं उसमें भी हम कभी-कभी पेशेंट को टेम्पररी फिलिंग देते हैं। तो ये था टेम्पररी फिलिंग के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं परमानेंट फिलिंग के बारे में। तो परमानेंट फिलिंग का में यूज होने वाले मटेरियल कौन-कौन से हैं? परमानेंट फिलिंग में टोटल चार टाइप के मटेरियल यूज होते हैं। पहला है एमालगम फिलिंग, सिल्वर फिलिंग जिसको बोला जाता है, या, अ, हम उसको चांदी भरवाना भी बोलते हैं। दूसरा है कॉम्पोजिट फिलिंग, अ, जो ज़्यादातर दांतों के कलर का फिलिंग है, एस्थेटिक पर्पस में यूज होता है। तीसरा है ग्लास आयनोमर सीमेंट, जो बच्चों में सबसे ज़्यादा यूज होता है। और चौथा है मिरेकल मिक्स, जो कुछ मटेरियल्स का कॉम्बिनेशन है। तो आज का एपिसोड में हम बात करने वाले हैं सिल्वर फिलिंग के बारे में एंड कॉम्पोजिट फिलिंग के बारे में। तो सबसे पहला है सिल्वर फिलिंग। सिल्वर फिलिंग या चांदी भरना, जैसा आप सबको शायद पता है कि कभी ना कभी किसी ने सुना होगा या करवाया भी होगा कि दांतों में चांदी भरना। चांदी या सीमेंट जो चांदी या एमालगम फिलिंग जो है बहुत पुरानी फिलिंग है, बहुत सालों से चल रही है और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मटेरियल है। अगर वो आपके दांतों में भरा हुआ है तो बहुत सालों तक टिकता है, कुछ प्रॉब्लम नहीं आती, आप बहुत अच्छे से खाना खा सकते हैं उसके ऊपर। उसके कुछ ड्रॉबैक्स है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। जैसा सिल्वर फिलिंग अगर बहुत टाइम तक हमारे दांतों में रहता है तो वो हमारे दांत का कलर चेंज कर देता है, दांतों को भी थोड़ा सा ब्लैकिश बना देता है, वो उसका एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। चांदी का फिलिंग किया हुआ दांत कुछ इस प्रकार का दिखता है। ओके, सो आप समझ सकते हैं कि फिलिंग करना करने के बाद भी दांत में जो फिलिंग है वो ब्लैक कलर की ही दिखती है, मतलब वो एस्थेटिक मटेरियल नहीं है, दिखने में ज़रा ब्लैक ही दिखता है दांतों में, मतलब सड़ा सड़न निकाल दी है फिर भी दांत सड़ा हुआ दिख रहा है, ऐसा कभी-कभी पेशेंट का कंप्लेन रहता है। तीसरा है कि जब सिल्वर फिलिंग करते हैं हम पेशेंट्स को, तो सिल्वर फिलिंग भरने के लिए एक दांत का अच्छा खासा पोर्शन रिमूव करना पड़ता है हमें। समझो एग्जाम्पल के लिए अगर आपके दांतों में सड़न थोड़ा सा ही है पर फिर भी आपका प्रेफरेंस है कि हमें दांतों में चांदी ही भरना है, उस केस में हमें दांत का थोड़ा सा अच्छा वाला पोर्शन भी रिमूव करके एक प्रॉपर शेप देना पड़ता है दांत को और उसी शेप में आप हम चांदी भर सकते हैं, तभी वो चांदी उधर टिकता है। तो ये था सिल्वर एमालगम फिलिंग के फायदे और गैर फायदे। दूसरा है कॉम्पोजिट फिलिंग। कॉम्पोजिट फिलिंग मतलब एस्थेटिक फिलिंग बोला जाता है या टूथ कलर फिलिंग भी बोला जाता है उसको, क्योंकि उसमें बहुत सारे शेड्स अवेलेबल है। तो जो आपके दांत का शेड रहेगा उसका क्लोजेस्ट क्लोजेस्ट शेड हम चूज कर सकते हैं और दांतों में फिल कर सकते हैं। तो सिर्फ जो कॉम्पोजिट फिलिंग है वो दांतों में फिल करने के बाद ज़्यादातर कुछ ऐसा दिखता है और वो कभी-कभी दांतों में ऐसा मर्ज हो जाता है कि बिल्कुल आपका दांत है वैसा ही समझ में आता है। इसीलिए ज़्यादातर वो आगे के दांतों की फिलिंग में यूज़ होता है क्योंकि उसको एस्थेटिक मटेरियल भी बोलते हैं। उसका advantage ये है कि अगर आपका दांत कम सड़ा हुआ है तो जितना दांत का पोर्शन है वो सड़न निकाल के उधर हम फिलिंग कर सकते हैं, उसके लिए हमें ज़्यादा टूथ ड्रिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसके भी कुछ disadvantage है, जैसे कि वो थोड़ा सा महंगा मटेरियल है क्योंकि सिल्वर फिलिंग से बाद में इंट्रोड्यूस हुआ है। सिल्वर फिलिंग जितना ही स्ट्रॉन्ग है वो, बट फिर भी वो एस्थेटिक है करके उसका थोड़ा सा रेंज ज़्यादा है। मैं कोई भी मटेरियल का आपको प्राइस नहीं बता सकती क्योंकि वो आपके सिटी, आपके एरिया और आपके डेंटिस्ट पर डिपेंड करता है कि वो आपको वो फिलिंग का कितना चार्ज करते हैं। बट यस, चांदी भरने से कॉम्पोजिट फिलिंग थोड़ा सा महंगा रहता है क्योंकि वो एस्थेटिक पर्पज से यूज़ होता है। दूसरा है कि अगर आपके दांत में बहुत बड़ी फिलिंग की हुई है कॉम्पोजिट की, तो अगर आपने बहुत ज़्यादा हैवी कड़क लोड उस पर कुछ दिया कड़क खाने का, तो कभी-कभी वो चीप ऑफ होने का चांस रहता है। तो ये था कॉम्पोजिट मटेरियल के बारे में।
बाकी के दो मटेरियल के बारे में भी हम बात करने वाले हैं, बट इसी टॉपिक के दूसरे पार्ट में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that stay happy, stay healthy, keep smiling, bye bye.